Shashi Kapoor एक दिग्गज स्टार है। उनके काम की हर तरफ सराहना होती है और आज भी उनके काम की काफी चर्चाएं होती हैं। और इस महान कलाकार का जब निधन हुआ तो पूरे राष्ट्र को और बॉलीवुड को एक बहुत बड़ी क्षति हुई। तो चलिए आज इस महान शख्सियत की खूबसूरत प्रेम कहानी के बारे में जानते हैं। अठारह साल के shashi kapoor ने एक खूबसूरत लड़की को black and white polka dotted halter neckline dress पहने देखा। जब उन्होंने बैक स्टेज से अंदर झांका तो पहली ही नजर में उन्हें उससे प्यार हो गया और उन्हें पता चला कि ये लड़की वही है जो उनकी जिंदगी बदल देगी। खैर, वो लड़की कोई और नहीं बल्कि जेनिफर केंडल है। शेक्सपियर की the Tempest पर आधारित नाटक में वो मिरांडा की भूमिका निभा रही थी जब shashi kapoor जी उनसे पहली बार मिले। अठारह साल के shashi kapoor सहायक स्टेज मैनेजर के साथ साथ अपने पिता के थिएटर समूह के लिए एक अभिनेता थे, जबकि तेईस साल की जेनिफर अपने पिता जेफरी केंडल के शेक्सपियरियन समूह के साथ थी। और यहीं से शुरुआत होती है शशि और जेनिफर की प्रेम कहानी की। लेकिन इस प्यारे जोड़े के लिए ये राह इतनी भी आसान नहीं थी। उन्हें कैंडल के शुरुआती विरोध का सामना करना पड़ा, लेकिन शमी कपूर शुरुआत में कैंडल को shashi kapoor के परिवार के विरोध का सामना करना पड़ा, लेकिन शमी कपूर की पहली पत्नी गीता बाली से उन्हें समर्थन मिला, जो कि कपूर खानदान में वो पहले इंसान थी जिन्हें shashi kapoor और जेनिफर के प्यार के बारे में पता चला। और इसके बाद उन्होंने जेनिफर को एक दुपट्टा भी गिफ्ट किया। लेकिन छोटी बाधाओं के कारण बीस वर्षीय shashi kapoor ने उन्नीस सौ अट्ठावन में पच्चीस वर्षीय जेनिफर से शादी की और रंगमंच के लिए ये युगल के प्यार में उन्हें मुंबई में ही पृथ्वी थिएटर का उन्होंने कायाकल्प करने के लिए ठान ली और इन दोनों ने एक दूसरे की इस काम में काफी मदद भी की। कैंडल और शशि ने भी कई फिल्मों में एक साथ काम किया, विशेष रूप से मर्चेंट आइवरी प्रोडक्शन द्वारा निर्मित, सबसे विशेष रूप से बॉम्बे टॉकी। इस जोड़ी के तीन बच्चे हैं, कुणाल कपूर, करण कपूर और संजना कपूर। उनकी ये अद्भुत और खूबसूरत प्रेम कहानी ज्यादा लंबे समय तक नहीं चल पाई। जेनिफर को टर्मिनल कैंसर का पता चला और लास्ट में उन्नीस सौ चौरासी में वो अपनी जिंदगी की जंग हार गई। जेनिफर की मृत्यु के बाद सबसे पहले उनके बेटे कुणाल कपूर ने पृथ्वी थिएटर का संचालन शुरू किया। बाद में संजना कपूर ने अपने भाई को जुहू में स्थित थिएटर को चलाने में मदद की। इन सालों में shashi kapoor की पत्नी का निधन हो गया था, जो कि शायद उनके जीवन का सबसे बड़ा नुकसान हुआ। जाहिर तौर पर जेनिफर की मौत के बाद परिवार गोवा में चला गया और यहाँ पर वो एक नाव के साथ समुद्र के बीच में गए और वहां पर बहुत ज्यादा रोए। उनकी मौत ने उन्हें पूरी तरह से हिलाकर रख दिया था। वो इस नुकसान से उबरने के लिए बहुत कोशिशें कर रहे थे।
पत्नी के गुजर जाने के बाद भी shashi kapoor ने काम करना जारी रखा। वास्तव में अपनी पत्नी के चले जाने के बाद उनके अभिनय में काफी निखार आया और वो काफी बेहतरी से काम करने लगे थे। लेकिन फिर भी उनके अंदर अभी भी कुछ हिस्सा था जो टूटा हुआ था। उनके जीवन का प्यार, उनके सच्चे साथी जेनिफर की मौत ने उन्हें बिल्कुल ही तोड़ दिया था। अनिल धारकर जैसे करीबी दोस्त उनके इमोशनल ब्रेकडाउन और फिजिकल ब्रेकडाउन के गवाह थे। जेनिफर की देखभाल और अनुशासन के बिना उन्होंने खाने और पीने के लिए अपनी दोनों कमजोरियों को खत्म कर दिया और इस तरह से दुख और पीड़ा के कारण उनका स्वास्थ्य लगातार बिगड़ता चला गया। वो साउथ बॉम्बे में स्थित जुहू में अपने घर की तरफ चले गए, जहां पर उनके बेटे कुणाल उनकी देखभाल करते थे। उन्होंने धीरे धीरे चुप्पी साधना शुरू कर दिया। अपनी वाइफ जेनिफर के गुजरने के तैंतीस साल बाद दिसंबर दो हज़ार सत्रह में shashi kapoor के दिल ने भी धड़कना बंद कर दिया और इस तरह से हमने एक महान नायक को खो दिया और इस खूबसूरत प्रेम कहानी के आखिरी पात्र की भी मौत हो गई। लेकिन उन्होंने दशकों पहले ही अपनी जिंदगी जीना बंद कर दिया था। खैर, ये प्रेम कहानी करुणा, प्रेम और विश्वास से भरी हुई थी, लेकिन दुर्भाग्य से ये निष्पक्ष प्रेम कहानी एक अलग ही दुखी कर देने वाले मोड़ पर खत्म हुई। shashi kapoor और जेनिफर की ये प्रेम कहानी आपको कैसी लगी, नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और आप तक बॉलीवुड से जुड़ी ऐसी ही कई किस्से, कहानी, प्रेम कहानी लगातार पहुंचाते रहेंगे, इसलिए चैनल के साथ बने रहिए। धन्यवाद।